तो hey guys my name is Rahul and welcome back to my YouTube channel. तो गाइस अगर मैं बात करूं कुर्ते पजामे की, तो भाई आप कुर्ता पजामा दो तरीकों से परचेज कर सकते हैं, एक है ऑफलाइन एक है ऑनलाइन। तो गाइस अगर मैं बात करूं ऑफलाइन की, तो भाई ऑफलाइन के अंदर आप अपने टेलर के पास जाके अपना मेजरमेंट देके अपना जो कुर्ता पजामा है उसे सिलवा सकते हैं, वो आपके लिए करेक्ट होता है। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं भाई खरीदने की kurta pajama online shopping के थ्रू, तो भाई उसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि साइज को लेकर के आपका साइज क्या है या हम कौन से साइज को सिलेक्ट करें जो कि परफेक्ट हो। यानी कि मैं आपको पॉइंट है वो बताऊंगा और उनको बताऊंगा कि कैसे आप उनको मेजर कर सकते हैं। और जो ये पॉइंट है ये मैंने तीन ऐप से मतलब निकाले हैं, यानी कि जो उनके size chart है उसके थ्रू निकाले हैं। तो एक है हमारी मिंत्रा, एक है अमेजोन, एक है Flipkart. तो इन तीनों को मिला के जो जो चीज़ें वहां पे मेजर करने को बोला जाता है मैंने वही चीज़ आपको बताने वाला हूं। तो वो आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिख दूंगा कि क्या क्या चीज़ हम मेजर करेंगे और इनका जो टाइम स्टैम्प है मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। तो भाई चलते हैं आगे और अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने आप को मेजर कर सकते हैं और कैसे अपने लिए परफेक्ट साइज का जो कुर्ता पजामा है उसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको एक चीज की जरूरत पड़ेगी, वो है आपकी MEASURING TAPE. तो MEASURING TAPE कुछ ऐसी होती है, यानी कि यहाँ पे आपको इंचेस मिल जाते हैं और अगर आप इसे उल्टा करें तो यहाँ पे आपको सेंटीमीटर मिल जाते हैं। तो ये इंची टेप या ये MEASURING TAPE आपको आसपास मिल जाएगी, वरना आपके घर पे मिल जाएगी, तो आप जाके देख सकते हैं। और इसकी हमें जरूरत पड़ेगी because इसी के थ्रू हम अपने साइज को मेजर करेंगे। तो हमें क्या करना है, हमें हमेशा इंच वाली साइड से मेजर करना है और इसको हमेशा जीरो पे रख के ही मेजर करना है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। और साथ में जब भी आप मेजर करें आपको एक फिंगर का गैप जरूर छोड़ना है, because वरना तो आपके जो जो भी आप कुर्ता पजामा ऑर्डर करेंगे भाई वो आपको टाइट आएगा, तो वो मतलब बेकार हो सकता है। तो भाई चलते हैं, अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारी फर्स्ट मेजरमेंट है वो किस चीज की है। तो गाइस जो हमारी फर्स्ट मेजरमेंट है वो है हमारी चेस्ट की। तो भाई चेस्ट की मेजरमेंट करने के लिए आपको क्या करना है, MEASURING TAPE लेनी है, इसको जीरो पे रखना है और उसके बाद अपनी चेस्ट के पास इसे ऐसे कर लेना है। और उसके बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको हमेशा अपना जो फुलेस्ट पार्ट है चेस्ट का आपको वहीं से मेजर करना है, यानी कि ना आपको नीचे से करना है ना आपको ऊपर से करना है, जो आपका फुलेस्ट पार्ट है आपको वहीं से इसे मेजर कर लेना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारी मेजरमेंट है, ये आ चुकी है। तो यहाँ पे हमने एक फिंगर का गैप छोड़ा हुआ है, तो अगर आप इसे ऐसे करेंगे तो भाई आप देख सकते हैं कितना लूज है, यानी कि ये आपके लिए परफेक्ट साइज होगा, ना आपका जो कुर्ता वो टाइट होगा ना लूज होगा। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरह आप अपनी जो चेस्ट है उसे मेजर कर सकते हैं और आपकी बिल्कुल सही कुर्ते पजामे के लिए मेजरमेंट आ जाएगी। तो ये था हमारा पहला मेजरमेंट। तो अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारा दूसरा मेजरमेंट है वो कौन सा है। तो गाइस जो हमारा दूसरा मेजरमेंट है वो है हमारे शोल्डर का मेजरमेंट। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको वापस से इंच वाली साइड पे जीरो पे रखना है और आपको अपनी जो बोन है आपको ये देख लेना, अगर आपने कोई टी शर्ट शर्ट पहनी हुई है तो जो ये इसकी लाइन होती है आप इसके थ्रू कर सकते हैं, वरना तो आपकी जो बोन होती है आपको यहाँ पे इसे मेजर करना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं इस वाली साइड लूंगा। अगर यहाँ पे आप देखें तो ये मेरा जो शोल्डर है इसकी मेजरमेंट आ चुकी है। तो इस तरह आप अपनी जो शोल्डर है उसे मेजर कर सकते हैं और इसके थ्रू आपका जो कुर्ता पजामा है वो शोल्डर पे से टाइट नहीं होगा और फिटिंग भी बिल्कुल सही आएगी। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। तो अब हम चलते हैं आगे और हम आपको बताते हैं जो हमारी थर्ड मेजरमेंट है वो कौन सी है। तो गाइस जो हमारी थर्ड मेजरमेंट है इसके अंदर हम अपनी जो स्लीव है उसे मेजर करेंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने हैंड को लेना है और जब यहाँ पे आप अपना देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक बोन महसूस होगी जो कि हमने शोल्डर अपने मेजर किए थे, सेम ऐसे ही करना है और उसके बाद अपने MEASURING TAPE को रखना है। तो यहाँ पे हम अपनी देख सकते हैं भाई हमें कितना मतलब चाहिए, कितना हमारे लिए एक्यूरेट है। तो वो यहाँ पे देख सकते हैं 21 22, यानी कि जो मेरी स्लीव है वो 21 22 मेरे लिए परफेक्ट आएगी। तो इस तरह आप अपनी जो स्लीव है उसे भी मेजर कर सकते हैं। तो गाइस जो हमारी फोर्थ मेजरमेंट है वो है हमारी फ्रंट लेंथ की। तो भाई फ्रंट लेंथ की मेजर करने के लिए बेसिकली होता क्या है कि जो कुर्ता है उसकी हमें कितनी लेंथ पहननी है, यानी कि जो घुटना है उससे नीचे जाए या उससे ऊपर हो, तो उसके हिसाब से हमें देखना होता है। तो आपको क्या करना है, MEASURING TAPE लेनी है और आपको अपने जो नेक है इससे थोड़ा सा दूर करके इसे अपना जो MEASURING TAPE है यहाँ पे रख लेना है। नहीं तो आपको यहाँ पे रखना है, ना आपको यहाँ पे रखना है, आपको अपने नेक से बस थोड़ा सा दूर रखना है। तो ये मेरा नेक है तो मैं यहाँ पे रखूंगा और ये बिल्कुल सही पॉइंट है। यहाँ से हम अपनी जो लेंथ है उसे पता करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे देखें तो मैंने अपना जो कुर्ता है ये 36 इंचेस का करवाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। तो इसके थ्रू मतलब आप अपने size chart के अंदर देख सकते हैं कि भाई कौन से नंबर के ऊपर ये आता है, तो कौन सा साइज आपको सिलेक्ट करना चाहिए। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ जो हमारी नेक्स्ट मेजरमेंट है वो कौन सी है। तो जो हमारी नेक्स्ट मेजरमेंट है वो है हमारी वेस्ट की मेजरमेंट। तो भाई वेस्ट की मेजरमेंट अगर आपको नहीं पता है या आपकी गलत होती है तो भाई आपका जो कुर्ता पजामा है वो आपको टाइट आएगा, तो इसलिए आपको वो रिटर्न करना पड़ेगा। तो भाई इसलिए आपको वेस्ट की मेजरमेंट पता होना जरूरी है। आपकी जो नाभि है या आपका जो बेली बटन है आप उसके ऊपर भी मेजर कर सकते हैं। तो बेसिकली होता क्या है, आपको अपनी MEASURING TAPE लेनी है और उसके बाद आपको अपने वेस्ट के ऊपर इसे ऐसे कर लेना है। और जो भी आपका फुलेस्ट पार्ट है, यानी कि जो हिस्सा बाहर है, क्योंकि बहुत सारे जो भाई है वो मतलब थोड़े हेल्थी होते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो भी आपका फुलेस्ट पार्ट है आपको उसे मेजर कर लेना है और आपको एक फिंगर का गैप रखना है। तो ऐसे आप अपनी जो वेस्ट है उसे मेजर कर सकते हैं और अपना जो साइज है वो पता कर सकते हैं। तो जो हमारी नेक्स्ट मेजरमेंट है वो है टैप Fit Waist Measurement. तो बेसिकली होता क्या है कि जहां पे आप अपना पजामा, जोगर, जीन्स वगैरह पहनते हैं तो वही हम यहाँ पे मेजर करने वाले हैं। तो बेसिकली होता क्या है, जो हमारे कुर्ता पजामा आएगा, यानी कि जो हम पजामा पहनेंगे तो वो हमें टाइट है या नहीं है उस चीज़ को हम मेजर करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपनी MEASURING TAPE लेना है और उसके बाद आपको अपनी वेस्ट के ऊपर ऐसे से घुमा लेना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको हमेशा गैप रखना है कि आपका क्या साइज आता है, किस साइज के आप जीन्स पहनते हैं, वो चीज़ हम यहाँ पे मेज़र करेंगे। तो ऐसे आप अगर देखें तो आपको ऐसे मेज़र करना है और आपको एक फिंगर का गैप छोड़ देना है। तो उससे होगा क्या, जो भी आपका पजामा आएगा वो आपको टाइट नहीं आएगा, आपको लूज आएगा, जो कि काफ़ी सही चीज़ लगती है। तो बेसिकली ये आपका जो साइज़ है वो आ चुका है। ऐसे आप अपना जो टॉप वेस्ट वगैरह उसे मेजर कर सकते हैं। Flipkart हो, अमेजोन हो, मिंत्रा हो, सबके ऊपर आपको अपनी जो वेस्ट है वो पता होना ज़रूरी है, बिकॉज वहीं से आपका जो पजामा है वो बिल्कुल सही आपको आएगा। तो भाई अब जो हमारी नेक्स्ट मेजरमेंट है इसका नेम है हिप मेजरमेंट। तो भाई हिप मेजरमेंट के अंदर होता क्या है, और आपका जो फुलेस्ट पार्ट है हिप का आपको वही मेजर करना है। उससे होता क्या है भाई, जब भी आप मतलब अपना जो पजामा लेंगे, जब आप उठेंगे बैठेंगे ना, तो भाई वो मतलब ख़राब नहीं होगा, यानी कि आपको टाइट नहीं होगा। तो इस चीज़ के लिए आपको अपनी जो हिप मेजरमेंट है वो पता होना ज़रूरी है। तो इसके लिए आपका जो फुलेस्ट पार्ट है आपको वो मेज़र करना है और उसके बाद एक फिंगर का गैप रखना ज़रूरी है। उसके बाद हम चेक करेंगे तो जो हमारा मतलब मेजरिंग आएगी तो उसके हिसाब से हम अपना जो कुर्ता पजामा है उसे सिलेक्ट कर लेंगे। तो गाइज ये थी वो मेजरमेंट जिनके थ्रू आप अपने लिए परफेक्ट साइज का जो कुर्ता पजामा है उन्हें ऑर्डर कर सकते हैं। तो भाई अगर आप चाहते हैं कि हम इतनी मेजरमेंट ना करें, हम एक या दो ही मेजरमेंट करें और कुर्ता पजामा मतलब सिलेक्ट कर लें, तो भाई इसके अंदर मैं बोलूँगा कि आपको दो चीज़ें मेजर कर लेनी चाहिए, एक आपकी चेस्ट और एक है आपकी वेस्ट। तो वेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ जहाँ पे आप अपनी जीन्स, पजामा, लोअर वगैरह पहनते हैं, तो उसकी मैं बात कर रहा हूँ, यानी कि जो है फिट वेस्ट, टॉप वेस्ट जिसे हम बोलते हैं, तो उसको आपको मेजर कर लेना है। इन दो मेजर करेंगे तो भाई उसके हिसाब से भी आप अपना जो कुर्ता पजामा उसे ऑर्डर कर सकते हैं, वो भी आपको करेक्ट आएगा। तो आपको करना क्या होगा, आप अपनी चेस्ट और अपनी वेस्ट को मेजर कर लीजिए। उसके बाद आपको ये देखना है कि भाई साइज चार्ट के अंदर ये जो साइज है ये हमें सही आएगा। उसके जहाँ पे लिखा होगा कि भाई इतनी स्लीव है, इतनी लेंथ है, तो आप वो भी देख सकते हैं बाद में कि भाई हमारी स्लीव है वो इतनी आएगी अगर हमने ये साइज़ को सिलेक्ट किया, या हमारी जो लेंथ है वो इतनी आएगी अगर हमने इस साइज़ को सिलेक्ट किया। तो उसके हिसाब से भी आप अपना जो कुर्ता पजामा है उसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो भाई ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ कि कैसे कैसे आपको मेजर करना है और कैसे आप अपने लिए परफेक्ट साइज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वहां पे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपको किसी भी तरह की क्वेरीज वगैरह है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो भाई चलते हैं, बस आज की वीडियो में इतना था। तो अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।